हेलो एवरीबॉडी, इस वीडियो में हम लोग Vedic Civilization के बारे में देखेंगे। पिछले वीडियो में हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में देखे थे और उसके बाद भारतीय इतिहास में वैदिक सभ्यता आता है। सिंधु घाटी सभ्यता का टाइमलाइन है 2500 बीसी से 1750 बीसी। उसके बाद 250 साल का ट्रांजिशन बेल्ट या पीरियड आता है। ट्रांजिशन बेल्ट या transition period अगर हम कहें तो जिस टाइम पीरियड में कोई भी काम ना हो उसे हम ट्रांजिशन बेल्ट या transition period कहते हैं। आप इसको आज के समय में देख सकते हैं। जब भारत में कोरोना आया था तो 2019 और 2020 में कोई भी काम नहीं हुआ। वैसे ही 1750 से लेके 1500 बीसी तक कोई भी काम नहीं हुआ, कुछ भी रिटर्न फैक्ट नहीं मिले हैं, किसी की भी जानकारी नहीं मिली है। उसी टाइम पीरियड को ट्रांजिशन बेल्ट कहते हैं या transition period कहते हैं। transition period के बाद वैदिक सभ्यता आता है, जिसका टाइम पीरियड है 1500 बीसी से 600 बीसी तक। सिंधु घाटी सभ्यता के टाइम कृषि और व्यापार उस समय मेन जीने के साधन थे, लेकिन वैदिक सभ्यता के टाइम कृषि और पशुपालन मेन जीने के साधन थे। वैदिक काल में चार Veda की रचना की गई थी, ऋग्वेद, सामवेद, Yajurveda और Atharva veda. ऋग्वेद सबसे पहली और प्राचीन Veda थी। इसमें मंत्रों के बारे में बताया गया है, जैसे गायत्री मंत्र, शूद्र जाति का चर्चा इसी Veda में किया गया है। सामवेद, सामवेद में संगीत के बारे में बताया गया है। Yajurveda, Yajurveda में युद्ध के बारे में बताया गया है। और Atharva veda, Atharva veda में जादू, टोना, वशीकरण के बारे में बताया गया है। अगर हम वैदिक सभ्यता के टाइम पीरियड को देखें तो ये दो भागों में बांटा गया है, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल का टाइम पीरियड है 1500 बीसी से 1000 बीसी तक। वहीं उत्तर वैदिक काल का टाइम पीरियड है 1000 बीसी से 600 बीसी तक। फर्क इतना है, ऋग्वैदिक काल में जाति का निर्धारण कर्म के हिसाब से होता था और उत्तर वैदिक काल में जाति का निर्धारण जन्म के हिसाब से होता था। चलिए समझते हैं इसको। ऋग्वैदिक काल में 1500 से 1000 बीसी के टाइम पीरियड में अगर मान लीजिए किसी माता पिता के चार बेटे हैं, एक बेटा सेना में काम करता था, एक अगर व्यापार करता था, एक पूजा पाठ करता था और एक खेतों में काम करता था किसान का।
तो जो सेना में काम करता था उसे क्षत्रिय बोलते थे, जो व्यापार करता था उसे वैश्य बोलते थे, जो पूजा पाठ करता था या पढ़ता था उसे ब्राह्मण बोलते थे, और जो खेतों में काम करता था उसे शूद्र बोला जाता था। मतलब एक ही घर में चार जाति के लोग रहा करते थे ऋग्वैदिक काल में। लेकिन उस समय जो पूजा पाठ करते थे, ब्राह्मण हुआ करते थे, वो ये देखे कि सबसे ज्यादा वैल्यू तो ब्राह्मण की हो रही है, जो राजा है वो भी ब्राह्मण के पैर छू रहा है, उसकी हर एक बात मान रहा है। उसने Veda ओं में चेंज कर दिया और लिख दिया कि जाति का निर्धारण कर्म के हिसाब से नहीं, जन्म के हिसाब से होगा। मतलब क्षत्रिय का बेटा क्षत्रिय, वैश्य का बेटा वैश्य और शूद्र का बेटा शूद्र होगा। इसका विरोध करने वाला कोई भी नहीं था, क्योंकि ब्राह्मण की बात राजा मानते थे और राजा का विरोध कोई भी नहीं कर सकता था। और इस तरह ब्राह्मणों के द्वारा उस समय की गई लापरवाही के वजह से आज जो है दंगे होते हैं जाति के बीच में, जिसका मेन कारण है उस समय के ब्राह्मणों का Veda ओं में की गई छेड़छाड़। ये कलंक हमेशा ब्राह्मणों पे लगा रहेगा। जो वैदिक काल था वो पितृसत्तात्मक था, मतलब यहाँ पे पुरुष प्रधान हुआ करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के टाइम महिला प्रधान हुआ करती थी। माना जाता है कि ये जो वैदिक काल के समय जो लोग रहा करते थे वो Arya थे और ये मध्य एशिया से आए थे। कुछ कुछ शब्द पाए गए हैं वैदिक काल में, जैसे Gagisti, मतलब किसी की गाय खो जाए तो राजा की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी कि वो उसके गाय को ढूंढ के दे। Upanisad मतलब गुरु के पास बैठ के ज्ञान लेना, पढ़ना। 108 Upanisad पाए गए हैं, जिसमें से 13 ही प्रमाणित हैं। वैदिक काल में राजपूतों को ज्यादा महत्व दिया गया है, क्योंकि वही लड़ाई करते थे और राजा भी उसी टाइम वही थे। मुंडकोपनिषद से सत्यमेव जयते शब्द मिला है, मतलब सत्य की हमेशा जीत होती है। पहला उपनिषद बृहदारण्यक उपनिषद था, जो कि सबसे बड़ा और प्राचीन था। लास्ट उपनिषद आलोपनिषद था, जो कि अकबर के टाइम पीरियड में लिखा गया था। वैदिक काल में जीवन को चार भाग में बांटा गया था, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और सन्यासी। ब्रह्मचर्य में 0 से 25 वर्ष के लोग आया करते थे, उसमें वो विद्यार्थी का जीवन यापन करते थे, पढ़ाई लिखाई करते थे। गृहस्थ में 25 से 50 वर्ष की उम्र लोग आया करते थे, उसमें वे वैवाहिक जीवन और परिवार के बीच में रहा करते थे। वानप्रस्थ में 50 से 75 वर्ष के लोग आया करते थे, उसमें वो परिवार पे ध्यान देते थे और समाज पे भी। वही सन्यासी में 75 के बाद लोग आया करते थे, 75 उम्र के बाद के लोग आया करते थे और इसमें वो गृह त्याग करके साधु संत बन जाया करते थे, वनों में ध्यान किया करते थे। ऋग्वैदिक काल में दो महाकाव्य की रचना की गई थी, रामायण और महाभारत। रामायण में आप जानते हैं कैसे राम जी ने रावण को मारा और महाभारत में पांडवों ने कौरवों को हराया। दोनों में सत्य की जीत हुई, धर्म की जीत हुई। पहला अश्वमेघ यज्ञ, आप इसको रामायण में भी देखे थे कि कैसे राजा जो है, मतलब भगवान राम जो थे, अपना घोड़ा छोड़े थे। वो घोड़ा जहां तक जाएगा राजा की भूमि वहां तक फैलती जाएगी। दूसरा जो यज्ञ था वाजपेयी यज्ञ, मतलब शक्ति प्रदर्शन। आप इसको आज के समय में 26 जनवरी को देख सकते हैं, कैसे भारत दिखाता है कि हमारे पास क्या-क्या मिसाइल है, क्या तोप है, कितनी हमारी शक्ति है। तीसरा जो यज्ञ था वो राजश्रेय यज्ञ था, मतलब इसमें शपथ लिया जाता था। जैसे आप इस समय बाहुबली मूवी में देखते हैं कि कैसे जो हीरो था वो शपथ लेता है कि मैं प्रजा का रक्षा करूंगा। उस समय कुछ देवता बहुत ही फेमस थे, उस समय प्रकृति ही देवता होती थी। देवताओं में जो फेमस थे इंद्र थे। इंद्र की चर्चा 250 बार की गई है। उसके बाद अग्नि जो थे, अग्नि देवता की चर्चा 200 बार की गई है। वरुण जो हैं वायु के देवता माने जाते थे। जंगल के देवता को सोम कहते थे, तूफान के देवता को मारुत कहते थे, गुस्सा के देवता को रुद्र कहते थे। आप देख सकते हैं कैसे वैदिक सभ्यता में लोग प्राकृतिक चीज को ही पूजा किया करते थे। उस समय जो टैक्स लिया जाता था उसे हम बाली कहते थे। उस समय जो छोटे गांव के प्रधान हुआ करते थे उसे ग्रामिक कहा जाता था, और जो बड़े क्षेत्र मतलब जनपद के प्रधान हुआ करते थे उसे राजन कहा जाता था। फिर यही जनपद पद धीरे धीरे बड़ा होके महाजनपद बना। आप आगे की वीडियो में देखेंगे कैसे मगध महाजनपद पूरे भारत पे कब्जा किया। भारत में 16 महाजनपद थे। ये सब चीज हम महाजनपद और मगध के बारे में नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Okay, thank you.